उत्सा और नई उमीद के साथ पूरी दुनिया ने साल 2023 में प्रवेश कर चुकी है साल की शुरुवात के साथ कई नियम में बदलाव किये गए हैं जो हमें प्रभावित करेंगे इन योजनाओं और सुविधाओं से जुड़े ने नियम एक जनवरी 2023 से प्रभाविय उच्चिके है ऐसे में एक बदलाव इंशॉरंस पॉलिसी के नियम से भी जुड़ा हुआ है अगर आप बीमा पॉलिसी खरीदने का विचार बना रहे हैं तो नय नियम को जान लेना चाहिए वरना आप पॉलिसी नहीं खरीद पाएंगे तो चलिए जानते हैं क्या कहता है नया नियम इस रिपोर्ट में नमस्कार मैहुत तन्वी सिना और बिस तक की पूरी टीम के ओर से आप सभी को ने साल की धेरोशुब कामनाए ग्याहकों को धोखाधड़ी से बचाने के लिए भारतिय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण यानि IRDAI ने बीमा पॉलिसी पॉर्चेजिंग नियमों को सक्स कर दिया है दरसल IRDAI ने हर तरह के इंशॉरंस की पॉलिसी खरीदने के लिए KYC अनिवार कर दिया है बीमा करताओं को इस समंद में दिशा निर्देश जारी किये जा चुके हैं ने नियम एक जनवरी 2003 से प्रभावी हो गये है बीमा नियमक ने कहा है कि ने नियम हेल्थ पॉलिसी, लाइफ इंशॉरंस, आटो इंशॉरंस, होम इंशॉरंस समेथ सभी ट्रावल इंशॉरंस पर भी लागू होंगे बताने अब तक इंशॉरंस खरीते समय KYC डॉकुमेंट्स को शेर करना एक आप्शन था हाला कि अब बीमा करताओं को अपने सम्मंदित गाहकों से KYC दस्ताविज लेने होगे इस नैनियम के साथ उमीद की जा रही है कि क्लेम प्रोसेस प्रक्रिया तेज और आसान हो जाएगी क्यूंकि इंशॉरंस के पास गाहकों की एक विस्तरित प्रोफाइल होगी बीमा कंपनियों के लिए KYC डिटेल, रिस्क असेस्मेंट और प्राइसिंग की सटीक्ता में सुधार करने में भी मदत मिलेगी और या फ्रॉड क्लेम के रिस्क को कम कर सकता है वहीं कहा जा रहा है कि KYC प्रक्रिया के लिए इंशॉरंस कंपनिया ग्राहकों से चार्ज लेगी जिससे इंशॉरंस प्रीबिमियम कि राशी महँगी हो सकती है इसके साथ ही एड़ा ने बीमा करताओं से कहा है कि वे उन पॉलिसी धारकों को सामाने और स्वास्त बीमा पॉलिसीयों के रिन्यूर पर छूट देने का विचार करें जिन्होंने कोविड-19 वैक्सीन के तीन शॉट्स लिये हैं बीमा नियमक में लाइफ और नॉन लाइफ इंशॉरंस दोनों कमपनियों को कोविड-19 समंदित दावों को जल से जल्ट निप्टाने और कागजी काम कम करने को कहा है ताकि पॉलिसी धारकों को रहत मिल सके तो अगर आप भी भीमा पॉलिसी खरीदने के बारे में अगर सोच रहे हैं तो आपको पता है कि के वाइसी अनिवारे हो गया है अगर आपको हमारे इस वीडियो में दी गए जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूले साथी बिजन जहत की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे बिज तक